Used car loan मतलब पुरानी गाड़ी पर लोन या पुरानी गाड़ी खरीदने के लिए लोन, या आप लोग कोई पुरानी गाड़ी खरीदना चाहते हो और भाई लोन लेना चाहते हो। और सबसे बड़ी बात भाई, सबसे सस्ता, ठीक है, सबसे सस्ता car loan कैसे मिलेगा? कोई भी car loan लेने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपको car loan वैसे तो कहां-कहां से मिल सकता है। तो ये वीडियो भाई पूरा देख लेना, हम आपको ये प्रॉपर बताएंगे कि आप सबसे सस्ता car loan आखिरकार कैसे ले सकते हो। देखो भाई, car loan जो होता है पुरानी गाड़ी पे वो तीन प्रकार का होता है, ठीक है। सबसे पहले होता है bank loan, bank car loan बोल लो, ठीक है, बैंक car loan, इसके बारे में सभी को पता है। सेकंड नंबर पे आ जाता है हमारा NBFC car loan, इसके बारे में 50% लोगों को पता है, ठीक है, सिर्फ 50%। एक हमारा आ जाता है प्राइवेट लोकल फाइनेंस, इसके बारे में भी अप्रोक्सीमेट मेरे को हिसाब से 30 से 40% लोगों को पता है। अब सबसे बड़ी बात सर, ये तीन प्रकार का लोन होता तो है, लेकिन इसमें डिफरेंस क्या है और इन तीनों में से हमको सबसे सस्ता car loan कौन सा मिलेगा और कैसे मिलेगा ना, यही है। तो स्टार्ट करते हैं भाई वीडियो को जल्दी से। सबसे पहले ये तीन कैटेगरी है, इनको मैं तीन हिस्सों में डिवाइड करने वाला हूं यहां पर। इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, जिससे आपको ये पता चलेगा कि आपको लोन लेना कौन सा है और वो लोन सबसे सस्ता कैसे मिलेगा। तो यहां पर मैं लिख देता हूं बैंक, इसमें हम डालेंगे बैंक की जो इंफॉर्मेशन होगी car loan के रिगार्डिंग। उसके बाद मैंने डाला था NBFC, इसकी फुल फॉर्म होती है नॉन बैंकिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन। इसके बाद हमारा आ गया था प्राइवेट फाइनेंस, ठीक है। तो बात हो रही है सिर्फ car loan की। सबसे बड़ी बात तो पुरानी गाड़ी खरीदने के लिए, जब पुरानी गाड़ी आपके पास ऑलरेडी है उस पर लोन लेना चाहते हो, या पुरानी गाड़ी खरीदने की भी सोच रहे हो और लोन पहले अप्लाई करना चाहते हो। सबसे पहले बैंक की कंडीशन में car loan का मॉडल मैं आपको तीनों एक बार में बताऊंगा और आपको ये पता चल जाएगा कि सबसे सस्ता कहां मिलेगा और कैसे मिलेगा। बैंक कोई भी हो, सरकारी <coughs> sbi बैंक हो, सेंट्रल बैंक हो, प्राइवेट बैंक हो, बैंक कोई भी हो, सबकी एक सबसे पहले कंडीशन होती है मॉडल आपका 2000 14 होना चाहिए कम से कम मिनिमम। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 2024 आने वाला है, जस्ट एक मंथ रह चुका है, तो अभी के लिए आपको फिलहाल बताऊंगा मिनिमम मॉडल 2014 होना चाहिए बैंक की कंडीशन में। एनबीएफसी में आपका मॉडल चल जाएगा 2010 मिनिमम। प्राइवेट फाइनेंस में ये सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी देता हूं, ये होता है अंडर 20 किलोमीटर, ठीक है। और ये करते कौन है, ये लोकल फाइनेंसर करते हैं। इसमें मॉडल का कोई इशू नहीं है, आपकी मॉडल गाड़ी कौन सी भी हो प्राइवेट फाइनेंस हो जाएगा। एनबीएफसी में आपका गाड़ी का मॉडल लोएस्ट 2010 होना चाहिए और बैंक लोन लेना चाहते हो तो आपकी गाड़ी का मॉडल लोएस्ट 2014 होना चाहिए। 2000 से 14 से कम पे बैंक लोन नहीं होगा। 2009 होया तो एनबीएफसी वाले लोन नहीं देंगे, तो 2009, 8, 7 वाले इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कैसे करना है वो भी प्रॉपर बताऊंगा। उसके बाद वैल्यूएशन का हमको बैंक से कितना लोन मिलेगा, यहां से कितना लोन मिलेगा और यहां से कितना मिलेगा। सबसे बड़ा सवाल सर इसमें ब्याज क्या होगा, इसमें ब्याज क्या होगा और इसमें ब्याज क्या होगा। बैंक का देखो वैल्यूएशन निकलेगी, ठीक है, वैल्यूएशन का ये दे देते हैं 80 टू 90% लोन। और सर ये वैल्यूएशन क्या होता है, हम इसको बोल देते हैं इनसोर्स वैल्यू, ठीक है। अगर सिंपल बात में अगर इनसोर्स वैल्यू, इनसोर्स वैल्यू या वैल्यूएशन का बैंक से आपको मिलेगा 80 से 90। एग्जाम्पल बता रहा हूं, इसको थोड़ा सा ध्यान समझ लेना। अगर आपकी गाड़ी एक लाख रुपए की है तो आपको बैंक से अस्सी हजार से नब्बे हजार, अस्सी हजार से नब्बे हजार तक का लोन मिल जाएगा बैंक से। सिर्फ आपको 10% डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। अगर आपके पुरानी गाड़ी खरीदने के लिए लोन ले रहे हो, जब आपके पास ऑलरेडी गाड़ी है एक लाख रुपए की, तो आपको बैंक लोन लेने देगी 80 से नब्बे हजार रुपये। एनबीएफसी में वैल्यूएशन का, वैल्यूएशन का 60 टू 75% तक का लोन मिल जाएगा। एग्जाम्पल अगर एक लाख रुपए की गाड़ी है तो आपको साठ हजार से पचहत्तर हजार रुपए का लोन मिल जाएगा। अगर आप गाड़ी खरीदने जा रहे हो, एनबीएफसी में आपने लोन अप्लाई किया तो आपको 20 से पच्चीस हजार डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी अगर आपकी गाड़ी एक लाख रुपए की है। प्राइवेट फाइनेंस में इसमें मिलेगा आपको वैल्यूएशन का सिर्फ 50% लोन। अगर आपकी गाड़ी एक लाख रुपए के तो आपको सिर्फ पचास हजार रुपए मिलेंगे, ठीक है। ये उसमें है, इसमें मॉडल डिपेंड ही नहीं करता, आपकी गाड़ी किसी भी मॉडल का हो तो सिर्फ इसी रीजन से इसमें मिलता है, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे बड़ी बात, ब्याज बैंक में कितना मिलेगा, एनबीएफसी में ब्याज कितना लगेगा और यहाँ पर ब्याज कितना लगेगा, ठीक है, सबसे बड़ी बात। और भाई उसके बाद सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट बात थी कि सबसे सस्ता कैसे मिल सकता है। इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको स्टार्टिंग हो जाता है एट परसेंट टू, ठीक है, ये चला जाता है बारह भी चला जाता है या तेरह भी चला जाता है, ठीक है, आठ से लेके बारह परसेंट। अगर मैं पैसों की बात करूं, यहां पर पैसे, तो आपका सिक्सटी पैसे, ठीक है, से नाइन्टी फाइव पैसा, मतलब रुपीज में जाने की संभावना तब होती है जब एक कंडीशन होती है। वो कंडीशन क्या होगी मैं आपको नेक्स्ट बताऊंगा। एनबीएफसी का रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट हो जाता है टेन परसेंट टू, ये चला जाता है फिफ्टीन चला जाए, सिक्सटीन चला जाए और सेवेंटी तक जा सकता है, ठीक है, इसमें ब्याज। अगर मैं पैसों की बात करूं तो यहां से आपका अस्सी पैसे से ये चला जाता है एक रुपीज और तीस पैसे तक, ठीक है। प्राइवेट फाइनेंस में आपको लगेगा डेढ़ रुपए से दो रुपए तक, ठीक है। इसको अब समझ चुके हो। सबसे ज्यादा जो ब्याज लगेगा वो यहां पर लगेगा, उसका रीजन यही है, यहां पर मॉडल डिपेंड नहीं करता। उससे थोड़ा सा कम यहां पर लगेगा। बैंक की कंडीशन में यहां पर आपका बात सिर्फ पैसों में ही होगी। अब बात कर लेते हैं सर सबसे सस्ता कैसे मिलेगा इस कंडीशन में, ठीक है। आपको मॉडल का पता चल गया कौन कौन से मॉडल और कौन कौन से होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको प्राइवेट फाइनेंस की बात कर लेता हूं, ठीक है। इसमें सिबिल स्कोर मैटर नहीं करता, आपका कितना भी हो कोई मैटर नहीं करता। इसकी सबसे बड़ी अच्छी बात है ये बीस किलोमीटर के दायरे में ही करेंगे, इससे बाहर नहीं करेंगे। इसको लेने के लिए आपको अपने लोकल शहर में आपके ना छोटे-छोटे फाइनेंसर बैठे हैं जो कि आपको लोन देंगे। उनको जस्ट आपको बोलना है कि हमको प्राइवेट फाइनेंस करवाना है अपनी गाड़ी पर या गाड़ी खरीदने के लिए। अगर आप एक लाख की गाड़ी है तो आप वो पचास हजार रुपये दे देंगे, वो जस्ट आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और गाड़ी की आरसी लेंगे और आपको वो फिफ्टी परसेंट अमाउंट पे कर देंगे, ठीक है। कोई सिबिल स्कोर मैटर नहीं, कोई गाड़ी का मॉडल मैटर नहीं है। और ब्याज मैंने आपको बता दिया डेढ़ से दो रुपए। इससे इसमें मतलब कम ब्याज थोड़ा बहुत नेगलेक्ट होगा, ज्यादा नहीं होगा, तो इसकी बात तो मैं करूंगा नहीं अगर आप सस्ता लोन लेने जा रहे हो। एनबीएफसी और बैंक की बात करेंगे अब। एनबीएफसी में भी आप सबसे सस्ता लोन ले।
अब हम यहाँ पर बात करेंगे एन देखो यहाँ पर ना आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा वो लगेगा अस्सी पैसे से लेकर एक रुपये तीस पैसे तक, ठीक है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी में। अब आप ये सोच रहे हो कि सर यार ये इनमें से कम में हमको कैसे मिलेगा, तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। देखो नंबर वन, सबसे पहले अगर आपकी जो बैंकिंग लाइन होती है, जो हमारा बोलते हैं बैंक स्टेटमेंट, वो आपकी अपडेट होनी चाहिए। अपडेट का मतलब ये होता है कि जैसे कि आप लोगों को बैंक वाले बोल देते हैं कि सर एक साल की स्टेटमेंट दे दो, उसका मतलब ही यही होता है कि वो आपकी ट्रांजैक्शन वगैरह चेक करते हैं कि आप प्रॉपर से पे कर रहे हो नहीं कर रहे। तो ये सब चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, कंपलसरी है। आपका लेन देन अच्छा होना चाहिए किसी भी बैंक में अगर आपका अकाउंट है और आप अच्छे से उसको कवर अप करें। सेकंड नंबर पे अब आ जाता है हमारा I T R. Fill करते हो नहीं करते हो, ये बहुत ही बड़ा इशू है। अगर आप फिल करते हो तो आपको इसमें भी कम ब्याज मिल सकता है। इसको हम बोल देते हैं इनकम टैक्स रिटर्न, ठीक है। और अगर ये आप फिल करते हो प्रॉपर, आपकी बैंकिंग अपडेट अच्छी है, तो मैं अप्रॉक्सीमेट आपको बता दूं, जैसे कि 80 पैसे है तो आपको यहाँ पर I T R fill करने के बाद आपको 70 पैसे तक ब्याज वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको डिबेट मिल जाएगी 20 पैसे से 30 पैसे तक आराम से, अगर आप ये दो चीज़ें कर रहे हो। एक और चीज़ यहाँ पर हम ऐड करेंगे, जैसे कि आपका सिबिल स्कोर है, यहाँ पर एन बी एफ सी अगर आप लोन लेने जा रहे हो तो आपका 800 मिनिमम आपका सिबिल स्कोर है, ठीक है। तो यहाँ पर ये तीनों चीज़ें अगर आपकी अच्छी हैं तो इस कंडीशन में आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा या ब्याज कितने पैसे लगेगा, यहाँ पर आपको 20% और माफ़ हो जाएगा यहाँ से टोटल में से। तो अप्रॉक्सीमेट अगर मैं बात करूँ आपका सब कुछ सही है तो यहाँ पर आपको जो ई एम आई अपना लगेगा, जो आपका पुराना कोई भी लोन चल रहा है उसकी भी ई एम आई आप प्रॉपर पे कर रहे हो इस कंडीशन में, ठीक है। यहाँ पर आपकी बैंकिंग अपडेट अच्छी है, I T R fill करते हो, सिबिल अच्छा है, ठीक है, एन बी एफ सी के कंडीशन में, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन में, ठीक है, ये सब कुछ अच्छा है तो आपका जो ब्याज है वो और कम हो जाएगा आराम से, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो 60 पैसे तक ये आपको car loan मिल जाएगा पुरानी गाड़ी के ऊपर, या used car loan सिर्फ 60 पैसे में एन बी एफ सी में, अगर आपका ये सभी कंडीशन प्रॉपर वगैरह सब कुछ सही है। अब बात कर लेते हैं हमारा भाई एन बी एफ सी हो चुका है। अब जो मेन चीज़ है, अगर आप बैंक में अप्लाई कर रहे हो तो भाई यहाँ पर आपको बैंक में मतलब जो ब्याज लगेगा उससे कम पैसे, जैसे कि अगर हम बात करें 70 पैसे से लेकर यहाँ पर 90 पैसे तक बैंक का ब्याज होता है जो आप पुरानी गाड़ी पर अगर लोन लेते हो, तो इससे सस्ता आपको कैसे मिल सकता है। अगर आपकी कंडीशन में जैसे कि अगर आप जॉबलेस हो, ठीक है, सबसे पहली बात तो आपको भी यही लगेगा सत्तर पैसे से लेके नब्बे पैसे तक जॉबलेस की कंडीशन में। अगर आप सैलर्ड पर्सन हो, कहीं पर जॉब करते हो, तो यहाँ पर आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, लेकिन उसके लिए आपको यहाँ पर कुछ एक डॉक्यूमेंट होगा जो आपको सभी को मिलता है। यहाँ पर आप सोलह नंबर फॉर्म बोलते हैं, सिक्सटीन फॉर्म बोलते हैं। ये सोलह नंबर फॉर्म ना आईटीआर की तरह होता है या टैक्स की तरह ही होता है लगा, तो मतलब जो एम्प्लॉयड पर्सन होते हैं ना वो टैक्स पे करते हैं गवर्नमेंट को, जिसकी वजह से आपको सिक्सटी फाइव पैसे, पैंसठ पैसे तक आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको सोलह नंबर फॉर्म की हेल्प से मिल जाएगा। और बिजनेसमैन की कंडीशन में भी चलो आपको हम थोड़ा सा बैंक लोन के बारे में बता देते हैं। बिजनेसमैन जो होते हैं वो अप्रॉक्सीमेट अपनी आईटीआर वगैरह फिल करते हैं, तो उनको भी इस कंडीशन में अगर आपके आईटीआर प्रॉपर फिल्ड है, आईटीआर वगैरह प्रॉपर पे कर रहे हो, तो यहाँ पर आपको साठ पैसे से स्टार्टिंग हो जाता है कोई भी लोन। अगर आपकी और प्रोफाइल अच्छी है तो वो आपका ब्याज पचास पैसे तक भी चला जा सकता है बिल्कुल ही आराम से। अब आपको ये सब कुछ समझ आ चुका होगा कि अगर आप पुरानी गाड़ी पर लोन लेना जा रहे हो तो सबसे पहले तो कौन से मॉडल का car loan कहाँ से मिलेगा, बैंक से, एनबीएफसी से और प्राइवेट फाइनेंस से, ठीक है। और इसके बाद अगर car loan की आपको मतलब वैरायटी तो यहाँ पर कंफर्म हो ही चुकी है, तो इसके बाद अगर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए, जैसे कि फ्लैट और रिड्यूसिंग, तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप फ्लैट की जगह रिड्यूसिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट लीजिए। ये आपको कोई नहीं बताएगा, इसलिए हम आपको यहाँ पर गाइड कर रहे हैं। देखो फ्लैट में और रिड्यूसिंग में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, तो यहाँ पे जो डिफरेंस होता है वो होता क्या है मैं आपको प्रॉपर यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है। फ्लैट नहीं लेना हमको car loan, फ्लैट का ब्याज का नहीं लेना। एग्जाम्पल की बात करूँ, फ्लैट की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, जैसे कि हमारा दो लाख रुपए का लोन है, ठीक है, और हमारा साठ पैसे पर यहाँ पर दो लाख का लोन मिल चुका है, और हमारा सत्तर हज़ार जो हमारा जो इंटरेस्ट है वो लगेगा चार साल का दो लाख के ऊपर। तो इस कंडीशन में देखो होता क्या है, अगर आपको बैंक वाले फ्लैट लोन दे रहे हैं, अगर सपोज करो आपका ना एक साल लोन के बाद आपका मन कर गया कि मेरे को यार car loan बंद करना है फ्लैट की कंडीशन में, तो यहाँ पर जो आपका सत्तर हज़ार रुपये ब्याज बना है चार साल का, वो आपको पे करना ही करना पड़ेगा। इसको आप निगलेक्ट नहीं कर सकते। बैंक वाले, एनबीएफसी वाले आपसे ये सत्तर हज़ार रुपये आपको पहले बोलेंगे सर हमको पे करो, तो आपको यहाँ पर सत्तर हज़ार रुपये देखो भाई ख़राब चला गया फ्लैट ब्याज की कंडीशन में, जहाँ पर फ्लैट रेट ऑफ इंटरेस्ट लगता है। अब रिड्यूसिंग में फ़र्क क्या है, car loan पर हमेशा रिड्यूसिंग ही लेना चाहिए। उसका रीज़न क्या होगा ये देख के आप भी थोड़ा सा चौंक जाओगे। जैसे कि दो लाख रुपए का हमारा लोन था और सत्तर हज़ार रुपये हमारा ब्याज बनता था चार साल का। मान के चलो सपोज करो एक साल हो गया हमको भरते भरते और अब हम इसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो आपको सत्तर हज़ार भरने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी।
अब यहाँ पर जो आपकी पेंडिंग प्रिंसिपल अमाउंट है, जैसे कि एक साल के बाद अगर बात करूँ हम, एक लाख सत्तर हज़ार रुपये आपकी अमाउंट रह चुकी है प्रिंसिपल, सिर्फ आपको ये वाली अमाउंट ही पे करनी है और वहाँ पर आपके सत्तर हज़ार रुपये बच गए। यहाँ पर आपके सत्तर हज़ार रुपये आपको कंपलसरी नहीं है कि पे करने ही करने, जो आपकी पेंडिंग प्रिंसिपल अमाउंट है रिड्यूसिंग के केस में सिर्फ आपको वही पे करना है। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखना। यहाँ पर आपका जो car loan था और भी सस्ता हो चुका है, आपको फालतू का कोई एक्स्ट्रा ब्याज, एक्स्ट्रा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करने की ज़रूरत है ही नहीं। तो होप आपको आज की वीडियो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी। पुरानी गाड़ी पर लोन लेना कैसा है, ठीक है। और एक बात हम आपको बता देते हैं, जैसे कि अस्सी पैसे का car loan है, एक साल का है, और आपने जो बैंक में एन बी एफ सी में अप्लाई किया है, अगर आपको एक साल हो चुका है car loan भरते भर, सिर्फ उनके लिए ये, तो आपको बैंक में जाना है और उनको कहना है कि सर जो आपकी ई एम आईज या आप रेट ऑफ इंटरेस्ट डिबेट की स्कीम है वो मेरे को अप्लाई करनी है, ठीक है। वहाँ पर आपको एक फॉर्म फिल करना पड़ेगा, उस फॉर्म की फिल की अमाउंट अप्रॉक्सीमेट दो से तीन हज़ार होती है। तो यहाँ पर आपको मेंशन कर देंगे, जैसे कि आपने दो से तीन हज़ार रुपये वो आपसे ले लेंगे और वो स्कीम में आपका लोन चला जाएगा, मतलब वो डाल देंगे, अपना डाल देंगे। इस कंडीशन में जैसे कि अस्सी पैसे था वो आपका सत्तर पैसे साठ पैसे तक ब्याज रह जाएगा। सिर्फ ये एक साल हो चुके हुए जिनका car loan हो चुका है एक साल ले लिए को, ये सिर्फ उनके लिए है। होप शायद आपको ये वाली इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी। तो आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी used car loan के मामले में, कि आप सबसे सस्ता car loan कैसे ले सकते हो, तो प्लीज़ कमेंट करके जो बता देना। और थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए।